हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ज़ीरोधा के अंदर फंड कैसे ऐड किया जाए और कैसे विड्रॉ किया जाए, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप Zerodha Kite को लॉगिन कर लीजिए, पासवर्ड वगैरह डाल के। उसके बाद राइट साइड पे लास्ट वाला ऑप्शन है जहाँ पे हमारा कोड होता है, जहाँ पे हमारा आईडी होता है, लॉगिन आईडी होता है, उसको क्लिक करेंगे तो इस तरीके का कुछ खुलेगा। यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, fund, app code, profile, setting, logout. तो अब यहाँ पे दोस्तों सबसे ऊपर फंड वाला ऑप्शन है, इसको हम क्लिक करेंगे तो दो ऑप्शन आ जाएंगे, Add Fund या Withdraw Fund. अगर आप फंड ऐड करना चाहते हैं तो Add Fund को क्लिक कीजिए, और अगर आप विड्रॉ करना चाहते हैं तो विड्रॉ वाले ऑप्शन को क्लिक कीजिए। पहले हम Add Fund को क्लिक करते हैं। मैंने Add Fund को क्लिक किया तो इस तरीके का कुछ खुलेगा। इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। नेट बैंकिंग के थ्रू आप अपना फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं और यूपीआई के थ्रू ट्रांसफ़र कर सकते हैं, गूगल पे के थ्रू ट्रांसफ़र कर सकते हैं और अदर में भी काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, उसको क्लिक करके आप अपना फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है, अगर आप नेट बैंकिंग के थ्रू फंड ट्रांसफ़र करेंगे तो उस पर थोड़ा चार्जेस लगते हैं, और यूपीआई के थ्रू अगर आप फंड ट्रांसफ़र करेंगे तो वो फ्री है। तो हम यूपीआई के थ्रू ही फंड ट्रांसफ़र करना ठीक समझेंगे। तो मैं जो है हमेशा यूपीआई के थ्रू ही फंड ट्रांसफ़र करता हूँ क्योंकि वो फ्री है, कोई चार्जेस नहीं कटते। वहीं अगर हम नेट बैंकिंग के थ्रू पैसे ट्रांसफ़र करते तो नौ रुपये हमारा चार्ज कटता, प्लस जीएसटी अलग लगता। अब यूपीआई के थ्रू फ्री है तो यूपीआई वाले ऑप्शन को मैंने क्लिक किया है। इसके थ्रू हम पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने अकाउंट में। सबसे पहले तो अमाउंट भरना पड़ेगा हमें कि हम कितना पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। सबसे ऊपर अमाउंट का ऑप्शन है, यहाँ मैंने सिक्स थाउजेंड रुपीज़ भरा है। तो यूपीआई के थ्रू मैंने फंड ट्रांसफ़र किया है सिक्स थाउजेंड का। मेरे अकाउंट से पैसे डिडक्ट हो गए हैं, मुझे मैसेज आ गया, मेल पे भी मैसेज आता है जो आपका रजिस्टर मेल आईडी है ज़ीरोधा के साथ जो अटैच कर रखा है आपने, जो अकाउंट खुलवाते वक्त जो आपने ईमेल आईडी दिया था, आपको उस पर मैसेज आएगा। मुझे मैसेज आ गया, कंफर्मेशन मैसेज कि मेरे पैसे ऐड हो चुके हैं। अब मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ ट्रेडिंग में या कोई स्टॉक को बाय करने में। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि फंड विड्रॉ करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा ज़ीरोधा के अंदर। फंड जो हम कैसे विड्रॉ कर सकते हैं ज़ीरोधा से। हमने कोई शेयर बेचा तो हमारे पैसे हमारे अकाउंट में आए होंगे। जैसे आज हमने कोई शेयर बेचा तो तीन दिन का सेटलमेंट पीरियड होता है, तो तीसरे दिन हमारे अकाउंट में पैसे आते हैं। जैसे हमने कोई भी डिलीवरी बेची आज, कोई भी शेयर हमने सेल किया अपनी होल्डिंग में से, तो तीसरे दिन उसका सेटलमेंट होता है, तीसरे दिन उसके पैसे आते हैं। तो तीसरे दिन जब हमारे अकाउंट में पैसे आ जाए तब हम फंड विड्रॉ कर सकते हैं। तो वो विड्रॉ हम कैसे कर पाएंगे उसके बारे में अब मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम फंड वाले ऑप्शन पे आएंगे। फंड वाले ऑप्शन पे जब हम आएंगे तो यहाँ दो ऑप्शन है, Add Fund और Withdraw Fund. अगर हमें फंड ऐड करना है तो हम ऐड पे क्लिक करेंगे, अगर हमें विड्रॉ करना है तो हम विड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो विड्रॉ वाले ऑप्शन पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो इसने शो किया कि मेरे अकाउंट में कितने पैसे हैं।
जैसे फंड वाले ऑप्शन पे हम आए, इक्विटी वाले ऑप्शन पे हम आए, कमोडिटी से अगर आपको विड्रॉ करना है तो कमोडिटी वाले ऑप्शन को क्लिक कीजिए, अगर इक्विटी से विड्रॉ करना है आपको तो इक्विटी वाले ऑप्शन को क्लिक कीजिए आप। तो मैं अभी इक्विटी से विड्रॉ कर रहा हूँ। तो इक्विटी से जब हम विड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया दो ऑप्शन है, Add Fund और Withdraw Fund. Withdraw Fund पे हमने क्लिक किया तो इस तरीके का कुछ खुलेगा। तो जैसे यहाँ पे दिखा रहा है कि तेरह हज़ार दो सौ सत्ताईस रुपये मेरे अकाउंट में है। अब अगर मुझे पैसे विड्रॉ करने हैं तो मैं नीचे अमाउंट टू विड्रॉ वाले ऑप्शन पे देख क्लिक करूंगा, यहाँ पे फिल करूंगा कि मुझे कितने पैसे विड्रॉ करने हैं। जैसे मैंने तेरह हज़ार रुपये विड्रॉ किए हैं। अब यहाँ नीचे ऑप्शन है कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा मैं। जैसे मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया तो मेरे बैंक की डिटेल आ गई, मैंने रिक्वेस्ट डाल दी। अब फंड विड्रॉ करने के लिए मेरी रिक्वेस्ट चली गई है Zerodha के पास। अब ये रिक्वेस्ट पेंडिंग है। 24 आवर्स के अंदर, 24 आवर्स से पहले ही फंड विड्रॉ हो जाता है। 24 आवर्स के अंदर ही ये पैसे मेरे जो हैं बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। जो बैंक अकाउंट मैंने लिंक कर रखा है Zerodha के साथ, जो मैंने अकाउंट खुलवाया था, जहां से मैं फंड ऐड करता हूं अप, अपने Trading Account में, तो उस वाले अकाउंट में, उस वाले सेविंग अकाउंट में मेरे पैसे 24 घंटे के अंदर अंदर आ जाएंगे। तो दोस्तों ये कुछ आसान तरीका था जिस तरीके से हम फंड ऐड कर सकते हैं और विड्रॉ कर सकते हैं Zerodha के अंदर। तो मैंने आपको बताया कि कैसे फंड ऐड और विड्रॉ कर सकते हैं हम Zerodha Kite के अंदर। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।